दोस्तों आप सभी में से कई लोगों ने हमसे पूछा है कि सर आप जो PowerPoint बनाते हैं वो बहुत ही खूबसूरत होता है। सर अगर हम लोग PowerPoint बनाते हैं तो उसमें जो है कई सारे मिसिंग होता है, कहीं पे सही कलर यूज नहीं कर पाते हैं, तो कहीं पे जो है हम लोग फॉन्ट यूज नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों फॉन्ट के बारे में तो मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर के आऊँगा, लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप PowerPoint में color palette यूज करके कैसे एक खूबसूरत सा पीपीटी बना सकते हैं। यानी कि हम लोग जो color palette यूज करेंगे और उसके बाद जो हम color palette यूज करके जो एक एजुकेशनल पीपीटी बनाएंगे या बिजनेस प्रेजेंटेशन बनाएंगे तो उसका जो लुक होगा वो गजब का होगा, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहें, देखते रहें और सीखते रहिए। तो, तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel Edtech Mitra. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने एक जो है फोल्डर बना के रखा है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने अपना लोगो बनाया है और उसके हिसाब से हमने अपना color palette भी यहाँ पे बनाया है, ठीक है। तो अगर मैं कोई भी प्रेजेंटेशन बनाऊंगा, मान लिया जाए कि अगर मेरा कोई एजुकेशनल यूट्यूब चैनल होता और अगर हम उस और हम अपने एजुकेशनल यूट्यूब चैनल के लिए अगर टेम्पलेट बनाते तो उसमें ये जो है सभी कलर हम यूज करते, ठीक है। तो ये दोस्तों color palette है। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं बैकग्राउंड में ये कलर यूज कर रहा हूँ तो इस पे अगर टेक्स्ट कलर होगा तो कौन सा कलर होगा, तो दोस्तों व्हाइट जो है टेक्स्ट हम लोग इस पे लिखते, और अगर हम लोग व्हाइट बैकग्राउंड लेते हैं तो उस पे जो टेक्स्ट कलर होगा वो या तो ये कलर होगा या तो ये कलर होगा, ठीक है। यानी कि इसमें देखिए दो डार्क कलर है और दो लाइट कलर है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी जो है अपने लोगों के हिसाब जो है color palette बना सकते हैं और फिर आप अपने पीपीटी में इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट बताऊंगा, ठीक है। लेकिन इसका फायदा क्या होगा पहले वो हम लोग जान लेते हैं। दोस्तों अब मैं आपके सामने दो पीपीटी जो है ओपन करूंगा, ठीक है, और फिर हम लोग जो है दोनों पीपीटी को कंपेयर करेंगे, ठीक है। एक ऐसा पीपीटी है जिसमें कि कोई भी color palette यूज नहीं हुआ है और एक ऐसा पीपीटी है जिसमें color palette को यूज करके और यानी कि कलर कॉम्बिनेशन को ध्यान में रख करके बनाया गया है। तो दोनों में क्या अंतर है वो आप खुद ही देखिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक जो पीपीटी है ये है जो कि किसी अनप्रोफेशनल के द्वारा बनाया गया है, जो कि इसमें आप देख सकते हैं कि कोई भी जो है कलर या फॉन्ट का जो है कोई आता पता नहीं है, ठीक है। ये बिल्कुल अनप्रोफेशनल दिखने में लग रहा है, ठीक है। अब इसी में अगर हम अच्छे से बनाएं इसी पीपीटी को तो इसका लुक आप देख सकते हैं कि इसका लुक जो है बहुत ही डिफरेंट है और ये जो है बहुत ही अच्छा देखने में लग रहा है। तो ये color palette कहाँ से आएगा पहले वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जो है किसमें कौन सा कलर सेट करना होता है, ठीक है, और कैसे क्या करना है, ओके। तो दोस्तों आपको क्या करना है, गूगल ओपन कर लेना है, ठीक है, और आपको गूगल में टाइप कर लेना है कलर, सी डबल ओ एल, ठीक है, यही आपको टाइप करना है जो मैं टाइप कर रहा हूँ, C double O L O R S, Coolors, ठीक है। जैसे ही दोस्तों आप Coolors लिख करके सर्च करते हैं तो आपको ये वेबसाइट देखने को मिलेगा Coolors डॉट सी ओ, ठीक है। ये जो फर्स्ट लिंक है इस पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है, तो आपके सामने जो है एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा और जहाँ पे आपको जो है कई सारे color palette देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह का स्टार्टिंग में देखने को मिलेगा, तो इसे आप क्लोज कर देंगे। उसके बाद है दोस्तों ट्रेंडिंग कलर पैलेट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक सेक्शन देखने को मिल रहा है एक्सप्लोर ट्रेंडिंग पैलेट्स, आप इस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो सभी कलर पैलेट्स दिखाई देगा जो कि अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, यानी कि अभी जो भी पीपीटी या ग्राफिक डिजाइन हो रहा है तो उसमें कौन-कौन से कलर जो है ट्रेंडिंग में चल रहा है, कौन-कौन सा कलर पैलेट्स यूज हो रहा है, वो सभी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से भी जो है आप इस कलर पैलेट्स को यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो भी पसंद हो उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए थ्री डॉट्स आपको देखने को मिल रहा है, आप इस थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सपोर्ट पैलेट्स, ठीक है, एक्सपोर्ट पैलेट्स, आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इमेज मिलता है, ठीक है। यहाँ पे कई सारे फॉर्मेट में इसे जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं, बट दोस्तों हमें पीपीटी में यूज करना है तो इसके लिए आप जो है इमेज फॉर्मेट में जो है इसे एक्सपोर्ट कर लेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप जो है उसका कोई भी नाम दे दीजिए, ठीक है। मैं डबल डी रख देता हूँ और यहाँ से जो है जो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे शो हो रहा है वही रहने दीजिए, ठीक है, और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे दोस्तों आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो ये जो है आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लीजिए या जहाँ भी आप इसे सेव करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लीजिए और सेव पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये जो कलर पैलेट्स है ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए दोस्तों ये जो है कलर पैलेट्स यहाँ पे आ गया है, ठीक है। पहला तरीका तो ये हो गया। अब दूसरा जो वेबसाइट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। दूसरा है दोस्तों colour C O L O R colours Adobe A D O B E Adobe और डॉट कॉम, ठीक है, कलर एडोबे डॉट कॉम। यहाँ पे देखिए सजेस्ट कर रहा है, इस पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक वेबसाइट नजर आएगा colour dot Adobe dot com, ठीक है। तो आप इस वेबसाइट पे चले जाएंगे और जैसे दोस्तों आप इस वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो इसमें दोस्तों यहाँ पे देखिए कई सारे जो है ऑप्शन है और उसके बाद यहाँ पे भी देख सकते हैं कई सारे जो है सब टाइटल्स भी है, ठीक है। मान लिया जाए कि आपको अपने लोगों के हिसाब से जो है कलर पैलेट्स लेना है तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे देखिए एक्सट्रैक्ट थीम लिखा हुआ है, एक्सट्रैक्ट थीम पे आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे कह रहा है कि आप जो है अपना लोगो या इमेज जो है इसमें अपलोड कीजिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों सेलेक्ट ए फाइल, ठीक है। आप सेलेक्ट ए फाइल पे क्लिक करेंगे या जिस कंपनी के लिए या जिस चैनल के लिए आप पीपीटी बनाने जा रहे हैं या आप अपना अगर खुद के लिए बना रहे हैं तो आप अपने लोगों को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप ओपन कर देंगे, ठीक है। तो ये जो है ऑटोमेटिक जो है आपके लोगों से कलर पिक कर लेगा और यहाँ पे आपको जो है ये color palette शो कर देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इस कलर पैलेट्स को जो है आप अलग-अलग तरीके से जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं। पहला दोस्तों यहाँ पे हो गया कलरफुल, दूसरा हो गया ब्राइट और तीसरा हो गया म्यूटेड और चौथा हो गया डीप और एक हो गया डार्क, ठीक है। तो आपको क्या करना है, हर एक का जो है एक स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। या तो जो है आप इसे स्नैप टूल से जो है इसे कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है कलरफुल यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप कंप्यूटर के ये जो स्टार्ट बटन होता है इस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। इस पर राइट क्लिक करके या तो आप सर्च बॉक्स से यहाँ पे एस एन आई पी यहाँ से जो है आप स्निप टूल पे क्लिक करके इस स्निप टूल ओपन कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है न्यू, ठीक है, आप न्यू पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है इस तरह से एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। इस तरह से आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे और इसे दोस्तों यहाँ आपको देखिए एक सेव का बटन मिल रहा है, आप सेव के बटन पे क्लिक करके आप इसका जो है कोई भी नाम दे करके और यहाँ से सेव कर देंगे, ठीक है। जहाँ भी आप सेव करना चाहते हैं वहाँ आप जो है इसे सेव कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे न्यू लिखा हुआ है, आप न्यू पे फिर से क्लिक कीजिए और उसके बाद इसे जो है आप क्या कीजिए, ये जो स्निप टूल है इसे आप मिनिमाइज कर दीजिए और यहाँ से आप जो है दूसरा color palette का जो ऑप्शन है ब्राइट का, आप इस पर क्लिक कीजिए, ठीक है। यहाँ से आप इसे सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से दोस्तों आपको जो है दोबारा से स्निप टूल को मैक्सिमाइज करना है और यहाँ न्यू पे क्लिक करना है और फिर से जो है इसका इस तरह से स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, यहाँ से सेव पे क्लिक करना है और इसका कोई भी नाम दे दीजिए और यहाँ सेव पे क्लिक करके इसे सेव कर लीजिए। तो इस तरह से दोस्तों आप क्या करेंगे, हर एक का जो है एक एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया कि आपके लोगों के हिसाब से, आपके ब्रांड के हिसाब से कि आप जो है पीपीटी में कौन सा कलर यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब आता है दोस्तों, अगर मान लिया जाए कि आप जो है अपने लोगों के हिसाब से नहीं, अभी जो ट्रेंडिंग में चल रहा है उसके हिसाब से जो है आप कलर पैलेट्स यूज करके आप पीपीटी बनाना चाहते हैं, ठीक है, ग्रेडियंट, ठीक है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है अपने लोगों के हिसाब से जो है एक ग्रेडियंट कलर भी यहाँ से जो है पिक कर सकते हैं। या तो दोस्तों आप यहाँ से इसे अगर थोड़ा सा आगे पीछे करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है कई सारे ग्रेडियंट कलर शो होंगे। तो इसका भी दोस्तों आप जो है एक स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं और फिर इसे आप अपने डिज़ाइन में यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कई सारे तरीके हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है ट्रेंड्स, यानी कि अभी जो है कौन सा कलर ट्रेंड में चल रहा है, ठीक है। तो आप जैसे यहाँ ट्रेंड वाले टैब पे क्लिक करेंगे, ठीक है, अभी हम लोग जो भी चीज़ें कर रहे थे यहाँ पे क्रिएट वाले टैब पे ये सारी चीज़ें कर रहे थे, ठीक है। और यहाँ से हमने क्या किया था, इसमें जो है एक्सट्रैक्ट थीम में जा करके लोगो अपलोड करके ये सारी चीज़ें कर रहे थे, ठीक है। अब आपको पता करना है कि भाई ट्रेंडिंग में कौन सा जो है कलर पैलेट्स यूज हो रहा है, तो यहाँ पे ट्रेंड वाले टैब पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि अभी जो भी फैशन से रिलेटेड जो भी पीपीटी या ग्राफिक डिजाइन का काम हो रहा है, इसमें ये सारे कलर जो है यूज हो रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे कलर पैलेट्स क्या है, ट्रेंडिंग में है, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे है ग्राफिक डिजाइन। तो अभी ग्राफिक डिजाइन में कौन कौन सा color palette यूज हो रहा है, ये सारी चीजें यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। इलस्ट्रेटर टाइप का जो भी काम होता है, जैसे कि एनिमेशन वीडियो बनाना या और भी चीज़ें हैं, तो यहाँ पे आप व्यू मोर पे क्लिक करके और भी देख सकते हैं। और बाकी ये जो तीन चार यहाँ पे शो हो रहे हैं, ये ट्रेंडिंग में चल रहा है। बट दोस्तों हमारा जो यूट्यूब चैनल है ये एजुकेशनल यूट्यूब चैनल है, तो एजुकेशनल यूट्यूब चैनल के लिए जो है लोगो या पीपीटी या कोई भी ग्राफिक डिजाइन हो रहा है तो उसमें कौन सा कलर जो है ट्रेंडिंग में चल रहा है वो हमें यहाँ से सर्च करना है, ठीक है। यहाँ पे सर्च बॉक्स दिया गया है, यहाँ पे आप लिखिए एजुकेशनल, ठीक है, एजुकेशनल, एजुकेशनल और एंटर कर दीजिए, ठीक है। एजुकेशनल लिख करके जैसे सर्च करेंगे तो दोस्तों अब हमारे सामने जो भी यहाँ पे color palette शो हो रहे हैं, ये सभी जो है एजुकेशनल पीपीटी या एजुकेशनल कोई भी ग्राफिक डिजाइन का काम है या एजुकेशनल लोगो वगैरह में यूज होने के लिए ये कलर ये कलर पैलेट्स यहाँ पे शो हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप जो भी पसंद करते हैं उसे आप डाउनलोड कर लेंगे और फिर आप अपने डिजाइन में यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें से आपको जो पसंद आए, जो आप अपने पीपीटी में यूज करना चाहते हैं वो आप जो है डाउनलोड करके अपने पीपीटी में यूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए डाउनलोड आइकन दिख रहा है आपको, यहाँ डाउनलोड आइकन पे आप क्लिक करेंगे और डाउनलोड आइकन पे क्लिक करके दोस्तों आप इसे अपने पीसी में बड़े आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको जो पसंद हो वो आप कर सकते हैं। तो ये वाला मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे डेस्कटॉप पे इसे सेव कर लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है इन दोनों वेबसाइट का यूज कर सकते हैं कलर पैलेट्स डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं कि हमारा ये जो है कलर पैलेट्स यहाँ से जो है डाउनलोड हो गया है, ठीक है। अब इसका हम लोग पीपीटी में यूज करके देखेंगे, ठीक है।
दोस्तों आपको पता चल गया कि कलर पैलेट्स कहाँ से डाउनलोड करना है, ठीक है। अब इसे हम पीपीटी में कैसे यूज करके जो है एक प्रोफेशनल पीपीटी बना सकते हैं, अब वो हम देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो पीपीटी है दोस्तों, और ये तो हमारा बना बनाया है, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ से आते हैं हम लोग आते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो दोस्तों ये हमारा जो है कलर पैलेट्स यूज करके जो है ये बना हुआ है, ठीक है। बट यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं नेक्स्ट स्लाइड से जो है बिल्कुल अनप्रोफेशनल दिख रहा है, ठीक है। तो अब इसे हम जो है एक प्रोफेशनल पीपीटी में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, और ये सिर्फ दोस्तों हम लोग जो है दो चीज यूज करके जो है इसे बिल्कुल जो है प्रोफेशनल बना सकते हैं, एक कलर पैलेट्स यूज करके और दूसरा जो है सही फॉन्ट यूज करके, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें दोस्तों हम लोग जो है कलर पैलेट्स को इंसर्ट करा लेते हैं। तो इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे और पिक्चर पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और हमने डेस्कटॉप पे जो कलर पैलेट्स डाउनलोड करके रखा है उसे यहाँ से हम लोग इंसर्ट करा लेंगे, ठीक है। तो ये हमने जो है कलर पैलेट्स इंसर्ट करा लिया है और इसकी साइज को मैं थोड़ा सा कम कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं रख लेता हूँ, ओके। अब इसमें आता है दोस्तों कि आपको किस तरह का बैकग्राउंड चाहिए। तो आप क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे, ठीक है। ये जो आपका स्लाइड है इस पर आप राइट क्लिक कीजिए और फॉर्मेट बैकग्राउंड यहाँ पे लिखा हुआ है, आप फॉर्मेट बैकग्राउंड पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सॉलिड फिल मिल जाता है। तो आप यहाँ से जो है सॉलिड फिल कर सकते हैं, यहाँ पे कलर ऑप्शन में जा करके, या ग्रेडियंट भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैं सॉलिड फिल ही रखता हूँ, सॉलिड फिल ऑप्शन सेलेक्ट है और यहाँ से मैं कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ कलर वाले ऑप्शन पे जाऊँगा और यहाँ से आई ड्रॉपर हमें सेलेक्ट कर लेना है। आई ड्रॉपर पे क्लिक करेंगे और उसके बाद मान लीजिए कि मैं ये कलर रखना चाहता हूँ, ठीक है, ये मैं क्लिक करके इसमें ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। चलिए ये हो गया अब हमारा। अब आता है कि इसका जो फॉन्ट कलर है इस पे कौन सा फॉन्ट कलर हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने जो है बीच वाला जो कलर था ये हमने जो है बैकग्राउंड में रखा है। तो इसके दोनों साइड देखिए लाइट कलर जो है यूज हुआ है, तो इन दोनों में से जो है कोई भी कलर जो है हम फॉन्ट में यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कि मान लिया जाए कि ये फॉन्ट हमने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे फॉन्ट कलर आपको मिल जाता है और ये आपको होम टैब में जा करके फॉन्ट कलर मिल जाता है। तो यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे, यहाँ से आई ड्रॉपर लेंगे और यहाँ से दोस्तों हम जो है ये कलर इसमें यूज कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद ये जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम फॉन्ट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से फॉन्ट कलर, यहाँ से फॉन्ट कलर ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से हम आई ड्रॉपर लेंगे और उसके बाद यहाँ से हम जो है एक फॉन्ट कलर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद इस फॉन्ट को हम लोग सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से फॉन्ट, फॉन्ट को सेलेक्ट करेंगे, फॉन्ट कलर में आएंगे, आई ड्रॉपर लेंगे और यहाँ से दोस्तों हम ये भी कलर इसमें लगा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी साइज को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, ठीक है, इस तरह से।
देखिए इस तरह से हमने जो है इसकी साइज को इंक्रीज कर लिया है। अभी भी ये जो है बिल्कुल प्रोफेशनल नहीं लग रहा है, ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं कि अभी भी ये जो है प्रोफेशनल नहीं दिख रहा है। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग जो है कोई एक अच्छा सा जो है फॉन्ट यहाँ पे यूज करेंगे, ठीक है। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ से मैं ये वाला फॉन्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये फॉन्ट सेलेक्ट हो गया है, ठीक है। अब ये दो दो लाइनें यहाँ पे आपको दिख रहा है, इसमें आप क्या करेंगे, यहाँ से आप जो है बुलेट्स अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और अगर यहाँ पे आप कोई पट्टी देना चाहते हैं तो वो भी आप दे सकते हैं। इंसर्ट में जाएंगे, शेप में जाएंगे और यहाँ से आप जो है एक रेक्टेंगल सेलेक्ट करेंगे और इस तरह से आप क्या करेंगे, इसमें एक पट्टी लगा लेंगे, ठीक है। और शेप फिल में जाएंगे और यहाँ से आई ड्रॉपर लेंगे और इसमें किस कलर का जो है पट्टी सही रहेगा, किस कलर की पट्टी हम दे सकते हैं। तो जैसे यहाँ से मैं ये कलर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, पट्टी हो गया। और यहाँ से आउटलाइन में जाएंगे, यहाँ से नो आउटलाइन कर देंगे और उसके बाद दोस्तों इस पर हम लोग राइट क्लिक करके इसे सेंड टू बैक कर देंगे, ठीक है। अब देखिए ये अगर हम पट्टी इस कलर का लगाते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखिए इस कलर का अगर हम पट्टी लगाते हैं तो ये जो हमारा फॉन्ट कलर है ये इस पर सही से विजुअल नहीं होता है, तो ये विजुअल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे होम में आते हैं, फॉन्ट कलर में आते हैं और यहाँ से आई ड्रॉपर लेंगे, आई ड्रॉपर में जाएंगे और उसके बाद ये डार्क वाला इस पर लगा देंगे, ठीक है। तो ये देखिए सही से जो है विजुअल हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है इन्हीं पांचों कलर का यूज करके जो है आप एक अच्छा सा जो है पीपीटी बना सकते हैं, ठीक है। अब इसे मैं डिलीट कर देता हूँ, देखिए या तो दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, कुछ बीच बीच का जो भी फॉन्ट है इस तरह से सेलेक्ट कीजिए, फॉन्ट कलर में जाइए और इसका एक ये भी कलर था, ठीक है। तो इस तरह से कुछ जो है फॉन्ट को आप क्या कीजिए, हाईलाइट कर दीजिए, ठीक है। तो ये जो है बिल्कुल एकदम से इम्प्रेसिव देखने में लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है इस कलर पैलेट्स का यूज करके एक बेहतरीन और एक प्रोफेशनल पीपीटी बना सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो है कई तरह के जो है कलर पैलेट्स डाउनलोड किए हैं, ठीक है। तो आप भी अगर सही कलर पैलेट्स डाउनलोड करेंगे और उसे अगर आप पीपीटी में यूज करेंगे तो आप भी दोस्तों बहुत ही खूबसूरत सा जो है पीपीटी बना पाएंगे। तो I hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि दोस्तों इस तरह के इंटरेस्टिंग चीज़ें मैं आपको सिखाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।